आपके बड़े भाई की सालगिरह है और आपकी माँ ने आपको चौकोन की आकार में केक पर चेरी लगाने के लिए कहा है। आपका भाई 16 वर्ष का होने वाला है, इसलिए आप भी 16 चेरीज केक पर लगाना तय कीजिए। आप कैसे भी चेरीज लगाइए, अच्छा नहीं दिख रहा है, बराबर? क्योंकि आपने सिमेट्रिकल समान दूरी पर वो नहीं रखे हैं। हम कुछ और अच्छी रचना कर सकेंगे क्या? हम एक कतार में चेरी रखेंगे, 16 चेरी एक कतार में तथा दो कतार में रखेंगे तो केक पर ठीक से नहीं रख पाएँगे। 16 चेरियों की रचना तीन रेखाओं में करेंगे तो एक चेरी बाकी रह जाएगी। हर एक रेखा में चार चेरीज रखने से ऐसे दिखाई देगा। अभी एक भी चेरी बाकी नहीं रहेगी। यह रचना अच्छी दिखती है। आपके पिताजी की सालगिरह है, वे बयालीस वर्ष के होने वाले हैं। आप अच्छी रचना कैसे कर सकते हो? अभी प्रथमता बयालीस चेरीज एक कतार में एक रेखा पर रखेंगे, दो कतारों में तथा तीन कतारों में तथा और आगे प्रयत्नशील रहेंगे। दो कतारों में 21 तो तीन कतारों में बयालीस चेरीज कैसे रखेंगे, तय कीजिए। चौदह कालम तथा रकानों में हर एक में तीन चेरीज होगी। हम कुछ कालम तथा रकाने कम कर सकेंगे क्या? ऐसा करना है तो चेरियों की संख्या हमें बढ़ानी पड़ेगी, कतारें बढ़ानी होगी। बयालीस चेरीज चार कतारों में तथा पाँच कतारों में रखी तो भी दो चेरीज बाकी रह जाएँगी। सात कतारें, छह चेरीज हर कतार में। बयालीस चेरीज छह कतारों में रचित की तो बाकी ना रहेगी। अभी सात रकाने हैं, हर एक में छह चेरीज हैं। बहुत अच्छा, रकाने कम किए गए। हम बयालीस चेरीज चार तथा पाँच कतारों में नहीं रख पाए, हम तीन तथा छह कतारों में रख पाए। हम चार चेरीज तीन तथा छह के संघ में, ग्रुप में विभाजित कर सकते हैं, बाकी कुछ नहीं रहती। यह चार तथा पाँच कतारों में बयालीस चेरीज विभाजित करना मुमकिन नहीं है, क्योंकि तीन और छह से बयालीस को विभाजित करना मुमकिन है।
इन्हें बयालीस के विभाज्य और बयालीस को विभाजक तीन और छह के कह पाएँगे। चार और पाँच से बयालीस इस संख्या को विभाजित नहीं कर सकते तो वे बयालीस के विभाज्य नहीं हो सकते। बयालीस खुद इक्कीस, चौदह, सात, छ, तीन, दो, एक। एक यह सभी अंकों का विभाज्य है। तो खुद अंक और एक कौन से भी अंक का विभाज्य हो सकता है। सोलह चेरीज हैं तो हम सभी चेरीज एक कतार में, दो कतारों में, चार कतारों में रख सकते हैं, लेकिन सोलह चेरीज हम तीन कतारों में नहीं रख पाएँगे। तो एक, दो और चार यह सोलह के विभाज्य है। सोलह का तीन यह विभाज्य नहीं बन सकता। यह निजी रकाने में आपको अंकों के विभाज्य मालूम पड़ेंगे। यह विभाज्य हैं। तीन के विभाज्य दो, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। यह निजी रकाने में आपको अंकों के विभाज्य मालूम पड़ेंगे। अभी सात चेरीज कतारों में रखने की कोशिश करें। सात चेरीज की रचना एक ही कतार में एक भी चेरी बाकी न रहे ऐसी कीजिए। सात चेरीज दो कतारों में रखिए ताकि एक चेरी बाकी रह जाए। सात चेरीज तीन कतारों में रखिए ताकि एक चेरी बाकी रह जाए। सात चेरीज चार कतारों में रखिए ताकि तीन चेरीज बाकी रहें। सात चेरीज पाँच कतारों में रखिए ताकि दो चेरीज बाकी रहें। सात चेरीज छह कतारों में रखिए ताकि एक चेरी बाकी रहे। सात चेरीज सात कतारों में रखिए ताकि एक भी चेरी बाकी न रहे। इसका अर्थ यह है कि हम सात चेरीज एक तथा सात के समूह में विभाजित कर सकते हैं। यानी एक और सात यह सिर्फ़ सात के ही विभाज्य है। जिन अंकों को दो विभाज्य हैं, एक और वही संख्या, इन्हें अभाज्य संख्या कहते हैं। सात यह मुख्य नंबर है। कुछ अभाज्य संख्या हमने देखा कि बयालीस इस संख्या को तीन और छह यह विभाज्य हैं, एक और बयालीस को छोड़कर। संख्या जिसे दो और उससे ज़्यादा विभाज्य होते हैं, उन्हें अभाज्य संख्या कहा जाता है। एक को एक ही विभाज्य रहता है, एक ही है वो। तो एक यह भाज्य संख्या भी नहीं और अभाज्य संख्या भी नहीं है। तो विभाजन अचूकता से करने के लिए पूरी गिनती याद रखना अत्यंत आवश्यक है।
हमने क्या सीखा? फैक्टर्स, अंकों के विभाज्य। उदाहरण के तौर पर एक, दो और तीन ये छह के विभाज्य हैं। अंकों का विभाजन उदाहरण के तौर पर छह का विभाजन एक, दो, तीन से कर सकते हैं, बाकी नहीं रह सकेगी। अभाज्य संख्या जिन अंक के दो विभाज्य रहेंगे, एक और एक ही। भाज्य संख्या जिसे यानी जिस अंक को दो विभाज्य होते हैं, एक यह भाज्य और अभाज्य दोनों भी नहीं है। स्वाध्याय। क्या आप सभी 18 ब्लूबेरीज और सभी 24 चेरीज को पंक्तियों में इस तरह रख सकते हैं कि ब्लूबेरी की किसी भी पंक्ति में चेरी न हो और चेरी की किसी भी पंक्ति में ब्लूबेरी न हो?